उधर कांग्रेस ने पेट्रोल डीजल पर टैक्स बढ़ाने को आर्थिक देशद्रोह करार दिया है। कांग्रेस ने केंद्र सरकार पर आरोप लगाया है कि सारी दुनिया ऐसी नाजुक घड़ी में जनता की जेब में पैसे डाल रही है और हमारी सरकार जनता की जेबें काट रही है।
भारत सरकार एक तरफ तो लाखों करोड़ की वसूली कर रही है और दूसरी तरफ कोरोना महामारी और उसके आर्थिक संकट से लड़ने के लिए प्रांतों को पैसा नहीं दे रही। ये अपने आप में अमानवीय भी है और केंद्रीय भाजपा सरकार की निर्दयता भी। मोदी जी से हम यही कहेंगे, तू इधर उधर की बात ना कर, ये बता कि कारवां कैसे लूटा।
इंसानों के लॉकडाउन में प्रकृति का रूप वहीं निखरने लगा है। एक तरफ सियासत जारी है, लेकिन वहीं दूसरी तरफ आपको बता दें लॉकडाउन में लोग घरों में बंद हैं, लेकिन दूसरी तरफ प्रकृति का रूप देखिए। गंगा का पानी स्वच्छ और निर्मल हो चुका है तो यमुना भी साफ सुथरी कलकल बहने लगी है। पहाड़ों और वादियों का भी सौंदर्य दमकने लगा, यहां तक कि उनकी चमक का दीदार सैकड़ों मील दूर से भी किया जा सकता है। बिहार के सीतामढ़ी से सैकड़ों किलोमीटर दूर हिमालय की चोटियां दिखने लगी हैं। तस्वीरें आपके सामने हैं। ये खबर देखकर आप सहज ही अंदाजा लगा सकते हैं कि इंसानों ने किस हद तक पर्यावरण का नुकसान पहुंचाया था और प्रकृति अब खुद को समेटने में कैसे लगी हुई है।
नमस्कार, मैं हूं अंजना ओम कश्यप। हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए Aaj Tak और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।